राजस्व एवं भूमि सुधार के मंत्री रामसूरत राय ने कुछ दिन पहले एक बयान दिया था, जिसमें कहा था कि सबसे ज़्यादा बिहार में ज़मीनी विवाद देखा जाता है। भाई भाई में झगड़ा ज़मीन की वजह से होती है और जो सबसे ज़्यादा ज़मीन के मामले विवाद जो है वो सुलझ नहीं पाते हैं और प्रशासनिक विभाग जो है इसको लेकर काफ़ी चिंता भी रहती है। तो कह सकते हैं कि अब जो है घबराने की ज़रूरत नहीं है। आभा टेक फाउंडेशन की ओर से जो है आभा टेक फाउंडेशन ने एक प्रधान कार्यालय का जो उद्घाटन किया है और उसमें जो है अब कॉलेज जल्द ही एक जनवरी से इसकी जो है शुभारंभ हो जाएगी और इसमें नामांकन की प्रक्रिया जो है वो शुरू हो गई है और पढ़ाई भी इसमें बहुत तेज़ी से चलेगा, जिससे अमीन की पढ़ाई होगी। सबसे ज़्यादा, सबसे बड़ी बात यह है कि Patna में अमीन की पढ़ाई पहले नहीं हुआ करता था, लेकिन इस कॉलेज के शुभारंभ होने से अब जो है जो छात्र हैं वो पढ़ सकते हैं अमीन की पढ़ाई और जो राजस्व एवं भूमि सुधार के विभाग के द्वारा भी कुछ मददें मिलेंगी और उनमें नौकरियां भी मिल सकती है। तमाम चीज़ों को लेकर जो वहां पर पहुंचे रामानंद यादव जो फतुहा के विधायक हैं, उन्होंने इस पर जानकारियां दी। देखिए तस्वीरों में कि किस तरीके से दीप ज्वलन कर इस कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया। वहीं इस जो आभा टेक फाउंडेशन के जो जो सीईओ हैं वो क्या कुछ जानकारियां दी हैं और जो फतुहा के विधायक हैं राजद के, उन्होंने क्या कुछ इस मामले पर कहा है, ये तस्वीरें और ये बयान हम आपके साथ साझा कर रहे हैं।
पढ़ाई शुरू कर जमीन विवाद दूर करने के लिए बिहार सरकार ने सीओ थाना प्रभारी के शनिवार की ड्यूटी लगा दी है कि शनिवार जितना भी जमीन विवादित संबंधित है समस्या आप सुने, निष्पादन करें। और बाकी तो हमारे अमीन के पढ़े तो अमीन ही जाए ना नापेंगे, विवाद दूर करेंगे।
कई ऐसे परीक्षा होने के बाद भी लोगों को रिजल्ट आने में काफ़ी समस्याएं होती है। बिहार में जो शिक्षा व्यवस्था है वो कितनी अच्छी है?
शिक्षा विभाग तो ठीक है, लेकिन अभी अभी नया खोले हैं, इतना समस्या हमरा लगता नहीं होगा इसमें अमीन वाला में। कॉलेज में तो बहुत समस्या है कि कॉपी जहाँ तहाँ आता है, समय पर मिल ना पाता, देख कर लोग देते नहीं कॉपी, जिसके करते रिजल्ट रुकता है, और कोई समस्या नहीं है।
सर, इस ज़मीनी विवाद को ही कम करने के लिए बिहार सरकार ने फर्स्ट टाइम इस कोर्स को लॉन्च किया है, अमीन अमानत प्रोग्राम। आज तक सारे स्टेट करवा रहे थे, हमारे बिहार सरकार में अभी तक ये कोर्स कभी नहीं हुआ था सर, कॉलेज ये गवर्नमेंट के स्तर पे। तो गवर्नमेंट ने फर्स्ट टाइम शिक्षा विभाग को निर्देश दिया कि इस टाइप का कोर्स लॉन्च किया जाए, जिसके और बोर्ड को कहा गया, बिहार बोर्ड को, तो उस बिहार बोर्ड ने इस कोर्स को लॉन्च किया है। और ये अभी सिक्स मंथ का ये कोर्स लॉन्च हुआ है, आगे ये वन ईयर का होने जा रहा है। ठीक, इसमें पांच पेपर है, बच्चे लोग इसमें बोर्ड एग्जाम लेगी। उस पांच पेपर में एक पेपर इंटर्नशिप है और उस इंटर्नशिप में बच्चे को अंचल में जाकर, सीओ कार्यालय में जाकर एक महीने का इंटर्नशिप करना है और साथ में उसमें सीओ का अलग से एक लेटर मिलेगा, इंटर्नशिप का लेटर मिलेगा। और स्पेशली राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के विशेष अनुरोध पे यह कोर्स चालू किया गया है, ठीक है। इस, इसका कोर्स फ़ी जो है वो दस हज़ार रुपया है, जो वन टाइम बोर्ड का जो पे है।
वन टाइम इसके लिए क्या मतलब कोई इसके लिए एग्ज़ाम वगैरह भी देना
नहीं, कोई एग्जाम नहीं है, एडमिशन के लिए कोई एग्जाम नहीं है।
डायरेक्ट ये इंटर्नशिप जो आप करवाइएगा छः महीना प्लस वन महीना रहेगा या पाँच महीना?
हाँ, डायरेक्ट एडमिशन है। और अभी हाँ इंट नहीं सिक्स नहीं, within five month plus one, five month plus one, six month का ये इंटर्नशिप है। और इंटर्नशिप हमको नहीं करवानी है, इंटर्नशिप बोर्ड राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के सहयोग से करेगा, ठीक है। छात्रों का, हाँ, छात्रों का एजुकेशन लेवल जो इसमें दिया गया है बोर्ड के द्वारा, उसमें दिया गया है कि टेंथ वाले बच्चे भी इसमें एडमिशन ले सकते हैं, लेकिन बिहार सरकार में बहाली के लिए ट्वेल्थ पास होना अनिवार्य है। ये इसमें, हाँ, ये कॉलेज स्टार्ट हो गई आज से, एडमिशन स्टार्ट हो गई है।
कॉलेज कब से शुरू होगा? कॉलेज का
एक जनवरी से इसका फर्स्ट बैच हो, स्टार्ट हो रहा है। बिहार सरकार का सबसे पहला बैच एक जनवरी से चालू होगा। और बिहार सरकार में ये बी बी बॉस के मार्फत इसको बिहार बोर्ड ओपन स्कूलिंग इसको मान्य दिया है, हाँ, खुला विश्वविद्यालय इसको एफिलिएट किया है। और बिहार में टोटल चौदह कॉलेज बना है अमीन का मात्र पूरे बिहार में, जिस चौदह कॉलेज में एक कॉलेज हमारा है।
गरीब छात्रों के लिए क्या
हाँ, गरीब छात्रों के लिए हमारी ये जो कॉलेज है ये ट्रस्ट के मार्फत है और हमारी ट्रस्ट उसको फंडिंग करेंगी। जो लोग पूरे कैंडिडेट हैं वो आएंगे हमारे ट्रस्ट में और हमारी ट्रस्ट उसको फंडिंग करेगी। बोर्ड को तो उतना पेमेंट करना ही है हमको, तो बोर्ड को हम उतना पेमेंट करेंगे, लेकिन उसके लिए जो फंडिंग है वो हमारा ट्रस्ट गरीब छात्रों को सहयोग करेगा पढ़ने के लिए, ठीक है ना। हमारा नाम है अवनीश कुमार, ठीक है, और हम आभा टेक फाउंडेशन कॉलेज के चेयरमैन हैं।
तो आपने साफ तौर से देखा कि जो नालंदा ओपन विश्वविद्यालय के जो प्रो विश्व कुलपति हैं वो भी पहुंचे थे और उन्होंने भी इस कार्यक्रम में सम्मिलित होकर कहा कि जो छात्र हैं अब उन्हें बाहर नहीं जाने की ज़रूरत है अमीन की पढ़ाई के लिए। Patna में भी अब इसकी जो है वो शुरुआत कर दी गई है और जो बहुत कम फीस में अब बच्चे यहाँ भी पढ़ सकते हैं, तो इससे लोगों को काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। तो तमाम चीज़ों को लेकर ये जानकारियाँ दी गई और इस कार्यक्रम में तमाम जो गणमान्य लोग थे वो पहुंचकर इस कॉलेज का शुभारंभ कर दिया है। तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहें The HD News के साथ और देखते रहें The HD.